हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम आपको कराएंगे Chapter1 Relation and Function Class 12th Miscellaneous Exercise का Ques.2। तो देखिए, लेट फंक्शन है whole numbers to whole numbers be defined as f of n. पिछले फंक्शंस में हमें क्या गिवन होता था, एफ ऑफ एक्स गिवन होता था, लेकिन इसमें क्या गिवन है, एफ ऑफ एन गिवन है। किसके इक्वल है, एन माइनस का one. If n is odd and f of n equals to में एन प्लस का one, if n is even. Clear है? अगर एन ओड है तो क्या होगा, एफ ऑफ एन किसके इक्वल है, एन माइनस का वन। अगर एन इवन है तो एफ ऑफ एन किसके इक्वल होएगा, एन प्लस का वन। सो क्या करना है हमें, show that function is invertible, find the inverse of f. Here W is set of all whole numbers, ये तो मैंने आपको बता ही दिया। हमें क्या करना है, शो करना है कि एफ इन्वर्टिबल है, और क्या करना है, find the inverse of f. अब इन्वर्टिबल क्या होता है, जो बाइजेक्टिव हो, बाइजेक्टिव क्या होता है, जिसमें वन वन फंक्शन भी हो, ऑन टू फंक्शन भी हो। तो देखो केस लेके चलेंगे, पहले ओड के लिए केस वन ले लो आप यहाँ पे, ठीक है। अब फंक्शन क्या है हमारे पास, whole numbers to whole numbers, और जो कंडीशन है वो क्या है, सिग्नम फंक्शन में लिख लेते हैं, एन माइनस का one if n is odd, n plus का one if n is even. तो देखो केस वन क्या है, इफ एन इज ओड, क्या दिखाना है हमें, वन वन दिखाना है, और क्या दिखाना है, ऑन टू दिखाना है, तभी वो फंक्शन क्या होएगा, इन्वर्टिबल होएगा। तो ओड के लिए दिखाएंगे पहले, फिर इवन के लिए दिखाएंगे। तो ओड के लिए देखो, ओड में क्या गिवन है, एफ ऑफ एन किसके इक्वल, एन माइनस का वन के इक्वल गिवन है। अब वन वन के लिए क्या क्राइटेरिया होता है, वन वन के लिए क्या होना चाहिए, एफ ऑफ एक्स किसके इक्वल होना चाहिए, f of y means x equals to में वाई। ये क्राइटेरिया होता है किसके लिए, वन वन के लिए। तो यहाँ पे क्या है, एन और एम मान लेंगे, दूसरा हम ओड नंबर जो है, तो लेट करेंगे, लेट करेंगे n and m are odd. तो देखो एफ ऑफ एन किसके इक्वल है, एन माइनस का वन, तो एफ ऑफ एम किसके इक्वल हो जाएगा, एम माइनस का एन वन। तो यहाँ से अगर ये दोनों इक्वल होएंगे, f of n equals to में एफ ऑफ एम, तो एन माइनस का वन भी एम माइनस का वन के इक्वल होएगा। यहाँ से वन से one cancel, n equals to में एम। यही लेके आना था, ये एक्स और वाई की टर्म में है, ये हमने एन और एम की टर्म में निकाला है। तो यहाँ से वन वन तो सो हो गया। अब करेंगे ऑन टू के लिए, यहाँ पे आप लिख देना so f is वन वन। अब ऑन टू के लिए क्या क्राइटेरिया होता है, f of x equals to में वाई, लेकिन यहाँ पे क्या है, एफ ऑफ एन है, उसको हम लेके आएंगे वाई के इक्वल। तो यहाँ पे लेट करेंगे, let y belongs to whole number, तो वाई आ जाएगा हमारे पास एन माइनस का वन, तो यहाँ से एन निकालेंगे, एन आ जाएगा वाई प्लस का वन, और ये वाई प्लस का वन किससे बिलोंग करेगा, होल नंबर से बिलोंग करेगा। क्लियर है, क्योंकि हमने वाई को क्या किससे बिलोंग करवाया था, होल नंबर से बिलोंग करवाया था। अगर आप होल नंबर्स में वन ऐड करोगे तो वो क्या आएगा, होल नंबर ही आएगा। तो यहाँ पे देखो नाउ एफ ऑफ एन किसके इक्वल है, एन माइनस का वन के इक्वल है, और f of n equals to में एन की जगह हम यहाँ पे क्या रखेंगे, वाई प्लस का वन रख देंगे। तो वाई प्लस का वन माइनस का वन रह गया बाहर, माइनस का वन से प्लस का वन कैंसिल, तो ये आ गया एफ ऑफ एन किसके इक्वल, वाई के इक्वल। तो हम कह देंगे here f is onto. अब वन वन भी दिखा दिया, ऑन टू भी दिखा दिया। किसके लिए दिखाई है हमने, केस वन ओड के लिए दिखाया है। अब किसके लिए दिखाएंगे, इवन के लिए और दिखाएंगे। अब देखते हैं केस टू। केस वन में देखा कि एन क्या था, ओड था, और उसमें एफ ऑफ एन क्या था, एन माइनस का वन था। इसमें क्या है, एफ ऑफ एन क्या है, एन प्लस का वन है, और एन क्या है, इवन है। तो देखिए वन वन के लिए देखेंगे, लेट करेंगे यहाँ से n and m are both even. क्या क्राइटेरिया होता है वन वन के लिए आपको पता ही है, एफ ऑफ एन और एम आना है तो f of n equals to में एफ ऑफ एम आना चाहिए, यानी कि एन इक्वल्स टू में एम आना चाहिए। तो देखो एफ ऑफ एन क्या है, एन प्लस का वन, तो एफ ऑफ एम क्या होएगा, एम प्लस का वन। अगर ये इक्वल होएंगे तो हम कह सकते हैं एन प्लस का वन किसके इक्वल होएगा, एम प्लस का वन, तो एन आ गया यहाँ से एम के इक्वल, वन से वन कैंसिल, तो हम कह देंगे f is one one. Onto के लिए देखेंगे क्या क्राइटेरिया होता है ऑन टू के लिए। शो करना होता है कि जो एफ ऑफ एन है यहाँ पे वो किसके इक्वल होएगा, वाई के इक्वल होएगा। तो लेट कर लेंगे y belongs to whole number, तो वाई आ जाएगा हमारे पास एन प्लस का वन के इक्वल, तो यहाँ से एन की वैल्यू आ जाएगी वाई माइनस का वन, ये किससे बिलोंग करेगा, होल नंबर से बिलोंग करेगा। नाउ एफ ऑफ एन किसके इक्वल है, एन प्लस का वन। अब एन की वैल्यू क्या है, वाई माइनस का वन, तो यहाँ से वाई माइनस का वन, एन की वैल्यू प्लस का वन, वन से वन कैंसिल, ये आ गया एफ ऑफ एन किसके इक्वल, वाई के इक्वल, यही लेके आना था। तो यहाँ से f is onto. Clear है, वन वन भी हो गया, ऑन टू भी हो गया, तो कैसा फंक्शन है, बाइजेक्टिव फंक्शन है, वन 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 प्लस में ऑन टू इक्वल्स टू में बाइजेक्टिव फंक्शन। अब बाइजेक्टिव फंक्शन कैसे होते हैं, इन्वर्टिबल फंक्शन, यही हमने यहाँ पे शो करना था। अब लास्ट टर्म एक और पूछी इसने क्या, इनवर्स, इनवर्स बताओ एफ का। तो देखो इनवर्स के लिए क्या करेंगे, लेट करेंगे y इक्वल्स टू में, नीचे करते हैं let equals to y equals to में एफ एन। अब एफ को इस साइड लेके आएंगे तो ये क्या हो जाएगा, एफ इनवर्स वाई किसके इक्वल हो जाएगा, एन। अब एन की वैल्यू क्या है, देखो वाई माइनस का वन, तो यहाँ से F inverse of y equals to में वाई माइनस का वन। यहाँ से हमने क्या किया, पुट एन इक्वल्स टू में वाई माइनस का वन। तो ये था क्वेश्चन नंबर टू Miscellaneous Exercise का। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। देखो इसमें क्या किया, केस वन में हमने क्या किया, ओड माना। देखो इसने पूछा भी है कि एफ ऑफ एन क्या होना चाहिए, एन माइनस का वन इफ एन इज ओड। तो ओड के लिए दिखाया वन वन दिखाया, ऑन टू दिखाया, बाइजेक्टिव हो गया, बाइजेक्टिव हो गया तो क्या हो गया, इन्वर्टिबल हो गया। सेकंड केस में इसने क्या बोला है, एन प्लस वन होएगा अगर एन इवन होएगा। तो सेकंड केस में हमने यही किया, वन वन दिखाया, ऑन टू दिखाया, तो बाइजेक्टिव हो गया तो कैसा हो गया, इन्वर्टिबल हो गया। फिर इसने क्या पूछा है, इसने बोला है find the inverse of F, तो इनवर्स ऑफ एफ भी हमने यहाँ पे फाइंड कर दिया। तो आई होप आपको अच्छी समझ में आ गया होगा ये क्वेश्चन। अगर अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अदरवाइज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching, have a nice day.